सचिकार, नमस्कार, असलाम अलेकम मैं इस वक्त जनाब रजीव मलहोतरा साहब के पास पैठा हूँ और मेरी और उनकी एक common bondage है हम दोनों भारती हैं, दोनों धर्मा से तल्लक रखते हैं और दोनों पंजाबी भी है और जब मैं ये पंजाबी कहता हूँ तो पंजाबी मैंने एक forum बनाया उसमें पीटर बटी उसके founding member है और उसके अनवर बटी founding member है दर्मिंदर बटी founding member है और बलजीत बटी founding member है आखरी last name बटी हम सब का है और धर्म सब के different है धर्मा एक है और उसी धर्मा गुरू के साथ जिनके साथ मैं अपनी बाती अब करता रहूँगा एक मैंने शोव आप के साथ share किया उनी की मदद से उनी की जगा पे infinity foundation की headquarter में मैं बैठा हुआ हूँ जनाब रजीव मलहोतरा साब के पास नमस्ते सर नमस्कार सर मैंने कुछ बात की कि देखिए हम सब की जो भारती पन है जो पंजाबियत पन है वो एक है धर्म चार है किस्चन है पीटर बटी अनुवर बटी दर्मिंदर बटी और बलजीट बटी तो जो कॉमन है वो तो एक ही चीज़ है नसर यह बात समझाती है बहुत सारे लोगों को देखिए अब यूएसे में जो हमारा इंडियन सर्कल है उसमें काफी पाकिस्तानी भी है मुस्लिम्स भी है उसे हम बाचीत करते है लेकिन मुझे लगता है कि हमने जो उनकी तरफ प्यार दिखाया ओपनेस दिखाई कुछ-कुछ तरह से उन लोगों ने रेसिप्रोकेट नहीं किया उन्होंने सोशल तो किया पार्टीज में भी इंवाइट किया बच्चों की शादियों में भी इंवाइट किया लेकिन अपने दिल में उनके कुछ विचार जो है वो हमारी तरफ ठीक नहीं है जब ये कश्मीर की बात हुई 370 या आयोध्या क्में वो डिसीजिन हुआ तो वो लोग एकदम ही अलग हो गए एकदम ही मतलब बदल गए डिफरेंट फेस उनका नहीं दिखाई दिया और मैं भी काफी देर से ये सोचता रहता हूँ आप से भी बात पुछता चाहता हूँ क्योंकि इंडिया में भी जब मेरे फादर लहुर से आये तो उनके बहुत सारे फ्रेंड्स थे उन्होंने उनके सांथ कांटक्ट रखा चिटियां लिखते रहते थे और वो कभी पाकिस्तान नहीं गए पर पाकिस्तानी करी फ्रेंड्स हमको मिलने भी आये थे तो जो उस जमाने से मैं यह स्टडी कर रहा हूं कि यह पाकिस्तानी कौन है क्यों अलग हुए मुस्लिम कौन है जो इंडिया में आये कैसे अलग हुए क्यों उनको क्या फाइदा हुआ तो यह जो पाकिस्तानी आइडेंटिटी है उसके बारे में आपको कुछ पूछना चाहता हूं मैं मैं सर बिलकुल बहुत फ्रेंक होके बताऊंगा दुख की बात यह है कि यह जो आपने जानना चाहा कि यह क्यों मुख्तलिफ है टू नेशन थियोरी का फराइडस में है जो फाउंडेशन में है ना टू नेशन थियोरी है जो 40 से 1940 से जहर गोल रही है उससे पीछे भी बैगेज है मैं उसकी तरफ भी आऊँगा लेकर मैं रीसेंट बैगेज की तरफ आता हूं टू नेशन थियोरी सर है क्या यह हेट्रिट पे बेस है कि हम पाक हैं बाकी न पाक हैं और मैं यह कहता हूं कि दुनिया की जितनी हुमन राइस की और सिवल लिबर्टी की ग्रूप है और यवन यू एनों का जो हुमन राइट्स का वाच का है उसको टू नेशन थियोरी को हेट कराएं के तोर पर रख देना चाहिए वो इसलिए सर कि वो अपने ही हेरिटेज के अपने ही डी आने के और अपने ही जो हमारे फोर फादर्स हैं हिंदू उन से भी हम डिनाई कर रहे हैं और इसके साथ साथ हम अपने बारे में भी गलत सोच रहे हैं चलिए हमने सिख्खों के बारे में हिंदू के बारे में घलत स गोल रहा हूँ चलिए उसको भी छोड़ लीजिए मैं अपने माँ-बाप के बारे में ज्वूट बोल रहा हूं इस से बड़ी शर्म की बात क्या है ठीका मेरे को दो तीन जनरेशन पहले होए होगे, मेरे फादर शायद मुस्लिम होगे, उससे गो दो तीन जनेशन पहले तो हिंदु होगे न सर। तो मैं अपने दादा पर दादा के बारे में, दादी पर दादी, नानी के बारे में, जब जूट बोलूँगा, कि वो ये नहीं थे, जब कि वो वो थे, तो इसका मतलब ये है कि मैं अपने खून से जूट बोलूँगा हूँ, तो सर, ये टू नेशन थियूरी जहां हिट्रिट की बनियाद है, वहां ये जूट की बनियाद भी है, आपने बात की कश्मीर पे बात होगी या किसी मी इशू पे बात होगी, तो एक दम से ना, वो अपनो रुख बदल लेंगे, सर ये भी अपने आप से जूट है ना, कश पार्टी के लिए, मौजमूज करने के लिए, खाने पीने के लिए, तो ये आपने कश्मीर की बात की तो नहीं चलेगी, वो हम इधर हैं, आपके सान दोड़ाई करेंगे, सर दिकिए कश्मीर की हिस्ट्रीक पे, मैं थोड़ा सा, बहुती ब्रीफली टच करता हूँ, कश्म सर आप ही के वो हेरिटेज नहीं है, वो मेरा भी तो हेरिटेज है, अच्छा मैं अपने हेरिटेज को डिनाई कर रहा हूँ, उन जो फाशिस रूलर्स हैं, जो आये थे कभी, उन के साथ उस दर्थी को जोड रहा हूँ, तो मेरे से बड़ा जालम और फजूल आदमी कोई क् देखें न सर, मेरे दादा पर दादा तो हिंदू थे ना, मेरे जीन्स, मेरा डीन ने आज भी हिंदू है, अच्छा मैं मुझे को पूछता है, मैं कहता हूँ, I'm a Hindu, born in Muslim faith, यह सर बड़ा ही सीधा साच है, इसमें कोई बुरी बात ही नहीं, सिर्फ आप समझ सकते हैं इस इस लेकर मैं जब लहोर में अपने बच्पन में गुंता था, तो मैं अपनी मां से दो question किया करता था, मैं मां से कहता था कि इस शहर में उस वक्तीन hospital होते थे, गंगराम hospital, मियों hospital, गुलाब देवी hospital, मैं यह कहता था कि सारे अच्छे काम मेरे हिंदू, बहन भाईयों नहीं कि I was born in गंगराम hospital, मियों hospital, गुलाब देवी hospital, यह तीन hospital थे मेरे बच्पन में लहोर में, उस वक्त यह शेख जैद मिन नहान का hospital नहीं था, यह बहुत बाद में आया जब मैं medical college में पढ़ता था, अब गंगराम hospital नहीं बदल दिया कि वो ही है? अभी तक तो मेरा ख्याल है व लहोर जहां में जमा, जहां में पैदा हुआ, यह दोनों राम के बेटों के शेहर थे, अच्छा एक तो मैं मां से ही कहता था, दूसरा मैं जब कभी लहोर के वो जाता था शेहरों के अंदर, गलियों महंदों में, सारा architect हिंदू architect था, तो मैं अपनी मां से ही कहता था कि क्य मुसल्मानों के घर कोई नहीं होते थे, तो मेरे नाना जिन्दा थे, वो कहते थे वाकी नहीं होते थे, यह तो हिंदूों के घर थे सारे के सारे, हमने तो निकाल दिया उनको, अब मैं यह थोड़ा हिस्टरी में मैं अपने विचार बताना चाहता हूँ, यह देखिए जब जुडाइजम से Christianity शुरू हुई, तो Christians ने अपना Jewish origin deny नहीं किया, Bible जो है, उसमें Old Testament है, New Testament है, तोनों है, कभी हमारा नया पागंबर आया, Son of God आया, पर जो पहले के थे, वो भी तत्तीकी थे, अब उसी जुड़े Christians से ही इसलाम पैदा हुई, अब इसलाम में भी इसलाम में पहले जो prophets हैं, पैगंबर हैं, उनके बारे में जिकर किया हुए, Jesus Christ को बहुत उचावाना हुए, कि वो बहुत important prophet है, लेकिन उसको son of God नहीं किया, क्योंकि एक बार son of God हो गया, तो फिर उसको superset नहीं कर सकते है, एक बार son of God हो गया, अब जो उसका एक मालिक है, कम्पनी का जो मालिक है, और एक ही मालिक है, एक ही son था, तो और जो normal manager है, वो उसको superset नहीं कर सेगा, वो नहीं कैसे जा कि मेरे instruction ज्यादे important है, तो महमद जीजस को नहीं superset कर लेगा, यदि Jesus son of God माना जाए, और एक बार son of God माना तो फिर virgin birth को मानना पड़ेगा, और virgin birth को माना तो फिर बहुत सारी चीज़ों को मनना पड़ेगा, तो यह जो इसलाम की metaphysics है, वो फिट नहीं आ सकेगी, तो इसलाम की metaphysics को फिट करने के लिए Christianity से लड़ाई करनी पड़ी, कि उनको अब मार पीट कर निकालो यहां से, वो उनको उनकी बातों को destroy करो, अब देखिये, यह जो mentality हो ग यह एक्सपोर्ट करके फिर इंडिया में आ गी, अब इंडिया में आ गी, वहां तो और फैली यह बात, क्योंकि वो तो, यह तो हमारे लोगी नहीं है, यह तो काफी रहें, तो पदा नहीं कौन लोग है, इनको तो हम मार्क उटाई कर सकते हैं, रेप कर सकते हैं, कुछ भी बनाके फोर्ष कंवर्ट हो गया, वो जो एक बार कंवर्ट हो गे, फिर वो ही दूसरों को एक ऐसे करने चरू कर दिया, जो मुसलिम्स, हिंडूस को हेट करते हैं, उनकी रेहलफें तो यह थो हिस्ट्री तो यह है, कि वो भी हिंडूई थे, उनको कंवर्ट किया गया और वो कनवर्ट होने के बाद उनको ये कि सिखाया गया कि जो बाकी हिंदुजां उनको हेट करो उनको हेट करो कि तुम्हारी पावर होगी तो ये एक तरह की साइकॉलजी बन गई अब ये मैंने ये सिखा कि एक इसलाम में जो साउथ इंडिया में इसलाम है उसमें ये categories है अश्राफ, अजलाफ, अश्राफ वो हैं जो आपने आपको समझते हैं कि मैं अरब हूँ, मैं तो इंडियन हुई नहीं, तो मुझे क्या परवा, मैं अरब हूँ, टर्क हूँ, पर्शियन हूँ, और अश्राफ में भी categories हैं, कई categories हैं जो साइद, जो मैं प्रॉफिट क descend act हूँ, कोई है जो कहते हैं प्रिष्टून हूँ, पर्थान हूँ, कोई कहते हैं मैं तुर्क हूँ, कोई कहते हैं मैं अरब हूँ, शेक हूँ. तो यह जो Check जिए आश्राफाइजेशन अफ मुसलिम्स हुआ उन लोगों ने चुरू किया कि जो बाकी लोग इंडिया के हैं वो नीचे लोग हैं इसको मैं इसलामिक कास Lिस्टम कहता हूं एक तोनां से समझें जिया है। और एक यह आई याजाज एहमद जे-ए- discriminate में प्रोफेसर थे उन्होंने इस्लामिक कास सिस्टम के बारे में पुस्तक भी लिखी और उनके अगेंस कितना कुछ किया गया लेफ्टिस ने इंडिया में उनको निकाल दिया गया क्योंकि ये जो एक बार एक्सपोज हो गया तो ये तो बहुत बड़ी बात हो जाएगी तो आपका DNA इंडिया नी हो लेकिन आप कह सकते हैं परशिन हो और यदि आप Arabic शीख जा तो और भी उचे हो जाएंगे तब आप कह सकते हैं मैं शेक हूँ मेरे माबाप परदादे शेक थे तो यह एक तरह की hypocrisy है यह एक तरह का जूट है यह scientific तरीके से भी प्रूफ किया जा सकता लोगों को आप पाकिस्तान में जाकर लोगों के DNA करवा और पूछो भी आपकी कितने परसंट हैं अब यहां पर हमारे एक फ्रेंड्स थे फ्रेंड्स पाकिस्तानी USA में तो वो कह रहे हमने तो DNA हमारे DNA के मताबक तो हम तो Scandinavia के हैं हम तो white लोग हैं हम तो वहां के हैं मतलब क्योंकि वो बहुत inferior है अब Arab countries में अभी thanks to modern times यह Egyptian museums और पिरमीड वगारा उनकी थोड़ी इज़त हो रही है क्योंकि उसकी tourism की value है लेकिन जो Saudis है उन्होंने तो सबको मार पीट के सबको बरबाद कर दिया तो यह कैस यह मतलब I feel कि जो Pakistan identity है it is a result of this history यह Islam में एक बिमारी है क अपने आप ही अपने लोगों को deny करो जो उनकी archaeology है जो उनके मंदिर है उनको तोड़ो फोड़ो और यह हमको Allah नहीं का हुआ है करने का तो हमको हक है तोड़ो फोड़ो उसमें जो भी सोना होना है वो निकाल के ले लो हमारा हो गया क्योंकि यह लोग काफीर है इनका तो क्या इसके बारे में कहना है देखें सर यह mentality जो है ना अनफर्चलेडली यह history ठीक है आपके बारे में हिस्टी तो बिल्कु ठीक है इस्टी तो तो को इनकार नहीं है यह history हमें यह बताती है कि हम शुरू से जूट बोलते आ रहे हैं अपने आप से यह बहुत important statement आपने आप important statement अब यह है कि अगर DNA की बात करते हैं तो DNA तो सब इनसानों का फिर एक है फिर फिर तो छोड़ दीजिए यह धरमवरम की boundaries बिलकुल प्राब्लम यह हुआ कि इसलाम ने या मुसलमानों ने इनकी leadership ने यह किया इन्हों ने का कि हम जो identities हैं जो लोग रहते हैं जो Muslim in India है या Muslim in Turkey है या Muslims in Indonesia है से या even Muslims in China है इनकी सब क्या identity कैसे खातम करें उन्हों ने concept दिया Muslim उम्मा का हैं या आप हो ही ने जो हो आप हैं Muslim उम्मा हैं सर मैंने अभी आपको पंजाबी की बात की थी कि हम चार different धर्मों के लोगों ने पंजाबी फोरुम बनाया तो धरम मुक्तलिए ले लेकिन हम वो चारों लोग यानि गंडों बात कर सकते हैं एक दूसरे के साथ धर्म अलग होने के बावजूर मेरा अरब के साथ धर्म मिलता है तो अरब मुझे कहता है brother how are you? तो मैं कहता हूँ I'm fine वो मैं मैं उसे कहता हूँ I'm fine हमारी conversation खतम हो जाती है चुकि हम में कुछ common बारती चाहे वो हिंदू हो मुस्लिम हो सेख और करिशन हो पार्टी हो जो भी हो बोद हो जेन हो उसका इतना common है कि धर्म पीछे चला जाता है बैक्टॉप पे चला जाता है अब ये तो है सच हम आब मुस्लिम अनफर्चुनेली जो पाकिसानी खास तो पर जो खास तो पाक प gustaría पाकिस्तानी कोई कई नहीं कोई नहीं नहीं पाकिस्तानी कोई कöण ही नहीं सर मैं यह एड़की ने ठीक है उसके बाद पश्टून पश्टून विचारों का एलाइंस ही नहीं बनता चुकर पश्टून तो वो उपर के बेल्ट के वो नौर्थ के लोग है नैचरली वो अफ़ानस्तान के साथ है वो एक मतलब इंकन्वीनियंट मैरेज़ सी है बलोचों पर कबदा की अबार है गरीबों पर ठीक है वो तो हम में आना ही नहीं चाहते थे यह महाजर गलती करके गए थे अच्छा यह कहते हैं महाजर मेरे बेहन भाई करते हैं हमने कंट्री बने मैं तो आप ने नहीं बनाया बनाया था अंग्रेजों ने ठीक है और उसकी उसको स्पोर्ट किया था के वो कौमी जो एंथम है नाशनल एंथम का भी है लेकर वो भी अननैचरल एलाइंस है इदर ठीक है पाकिस्तान के साथ एक बहुत बड़ा स्टेक होलडर था बंगालियों का वह उन्होंने तौबा तौबा करके जान चुड़ाई बिचारों का क्या मर्डर हुआ अब सर य जो एक ये बात है दूसरी आपने इसलामी कास्सिसम की बात की मैं उसको भी थोड़ से अड्रेस करूँगा आप इसलामी कास्सिसम का ये आलम है कि शीया सुनी का आपसे मारिज कोई असान नहीं होता हो जाती है पाकिसान में बड़े बड़े चैलेंज़ है आम शीया सुनी मारिज नहीं कर सकते हैं मास्क से अलग हैं मास्क से अलग हैं अचा फिर सरफ शीया की और सुनी की मास्क का मसला नहीं है सुनीयों के आगे कोई सतर बहतर फिरके हैं वो भी कास्ट है कि ब्रेलवी द्योबंदियों के साथ में शादियां करेंगे मास्क अलग हैं मास्क भी अ में भी आगे कई सेक्ट्स हैं यह आगा खानी हैं यह ब्रोही हैं यह अमरोगवा के हैं अच्छा अब आप अधिया बिचारे पर्सेक्यूटड हैं मैंने सारी जिन्दिगी एमदिया की पर्सेक्विशन की मुखाफ़त की मगर ऑन दे अधर हैं एमदी भी जो है बदकिस्मती से जिएतर पंजाबी मेरे ही और आपके ही वह ब्लड के लोग हैं यह बाजवा एमदी है ना इनके बारे में यह कहा जाता है कि इनकी हैरिटेज है वो तो डिनाए करेंगे उफकोर्स वो लेकर आप एमदी यों का भी देखिए एमदी हम इनकी स्पोर्ट करते है कि इनके साथ जल्म होता है मगर उनका प्रावलम किया है आप किसी एहमदी बची या बच्चे की शादी की हो नहीं सकती वो उसको निकाल देते हैं अपने अपने गृुप से निकाल देते हैं जो एहमदी हैं वो सबसे ज़्यदा कश्मीर के लिए पाकिस्तान के निरेटिव क वो दिल से ऐसा समय आप देखिए जब पाकिस्तान बना था सर जफरुला खान जो एहमदी थे पहले फार मिनिस्टर थे पाकिस्तान के उस वक्त मौला ना मदूदी के खलाब मुकदमा बना कि यह क्यों बना था कि मौला ना मदूदी ने एमडियों के खलाब पैमफिलट ज हो यह तो partition थी right right I have to be honest right ठीकर नगी यह यह इंडिया पर डाका था ठीक है, अब वो माइंड सेट जो है, मैं वापिस उस माइंड सेट की तरफ से आता हूँ, वो जो माइंड सेट है, वो पाकिसान में प्रिवेल कर रहा है, अमरीका, कैनिडा में बसने वाले जो पाकिसानियों की अक्सरियत है, मैं यह करता सारे, लेकिन 90, over 90 percent, I can say it with authority, because I deal them day and night, वो unfortunately उसी माइंड सेट की शवार है, और वो माइंड सेट क्या है, कि अपनी दादी नानी जो हिंदू हेरिटेज के थे, उनको भूल जाओ, और एक fake identity, उम्मा की लाओ, ठीक है, उस उम्मा में वो फंसे हुए है, लेकिन सर एक थोड़ा सान पॉजिटिव है, अब भुलो विचेरे इस concept से बाहर निकल ले है, उनको समझागी कि ये खेल क्या है, महाजरों को, मेरी अलताफ हसेन भाई जो है, उनसे दोस्ती है, मेरी उनसे बात ही हर दूसरती से रोज होती रहती है, वो कहते हैं ताहिर हम से तो गलती होगी, मैंने का आपने थोड़ा मनाया था पा अपना एक माफिया गुरुब बनाया था, तो आप उस पर काबस होगा तो आपको जब मार पड़ी है पंजाबी से तो आप भी तौबा तौबा कर उठे हैं, ठीक हैं, अब वो भी कह रहे हैं कि हम खुदा में बचाएं तो फिर पाकिस्तान को होल्ड करने वाले हैं पंजा और इवन थोड़े से भलोच भी इनके साथ मिल गए हैं वो तो वेस्टेड इंटरेस्ट में होता ही है ना कि जब अब मैं आपसे पूछी चाहता हूं कि यह जो concept मैंने एक बार discuss किया था स्वदेशी Muslims जो स्वदेश मेरा देश मानते हैं मतलब यह स्वदेश है मेरा स्वद तो इसके बारे में क्या चांस है आपका कि यह चांस है इसका यह सक्सीर हो सकता है अच्छा इडिया क्या सब्सक्राइब इसका बहुत कम चांस है जब तक reformation नहीं होगी इसलाम की reformation नहीं होगी problem क्या है इस वक्त कि जो एक अंपड़ है ना भारती Muslim या पाकिसानी Muslim मुझे उससे कम खत्रा होता है वो बचरा अपने रोजी रोटी के चकर में है वो अपने नेबर्स के साथ हिंदू हो सिख्खों क्रिस्चिन हो वो get along करता है यह जो middle class और पड़े लिखे हैं New York में, Washington में across Canada आपको जो बड़े-बड़े neurosurgeon पाकिसानी mindset के doctor में लेंगे, इस तरह के लोगों से मुझे खत्रा होता है, वो मेरे कुलीग रहे हैं, मैंने भी MBBS उनके साथ किया हुआ है, चुकर मैं उनको जानता हूं, उनका problem क्या होता है, कि वो westerners को betray कर देंगे, या westerners को dodge देंगे, कि हम तो वाइन भी पीते हैं, टाई भी लगाते हैं, बड़े first class हैं, ठीक है न जी, Islamophobia की movement चलाने में वो आगे या पीछे, सबसे आगे वो होते हैं, सबसे बड़ी funding उनके होती है, जितनी Islamist organizations हैं, उनके पीछे ये लोग कड़े होते हैं, उनको क्या मिलता है? उनको एक false identity क एक obsession है, क्योंकि उनके पास धन्न है, पैसा है, वो आपनी असल identity को बोल गए, मैंने भारत के भी जो पड़े लिखे Muslims उनके कहीं दफार का, मैंने का मुझे आप ये बताईए, कि आपको क्या problem है भारत में, चुकि बाकी 57 Muslim countries में तो कोई अच्छा हाल नहीं है Muslims का, सबसे अच्छी Muslim नहीं बनते हैं, ठीक है, आप America आते हैं, Canada आते हैं, तीन से चार साल में आपको citizenship मिल जाती है, तो आप एकदम से American बन जाते हैं, आप कहते हैं, आप कहते हैं, ओ, we are Canadian, ठीक है, ठीक है, ओ, no, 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 don't touch us, we are Canadian, but you don't say we are Indians, ठीक है, ठीक है, आप क्यों बोल जाते हो, When it comes to Muslims claiming we are Canadian, they are very strong, we are Canadian, but why not the same thing for Indian? अच्छा, उसमें पे प्राप्लम है, कि we are Canadian, यहां पे system हमारे मताबक होना चाहिए, शरिया लाओ, लाओ, we are American, system हमारे मताबक होना है, swimming pool में, हमारी औरतों के लग से पूल बनाओ, Michigan में तो बहुत हो रहा है, ठीक है दी, Canada में भी हो रहा ह कि वो जो feminist है वेस्टन की, वो बिकेनी ग्रॉप है, वो कहते है, येस, इनको इजाज़त होनी चाहिए, अपने चेहरों को डापनी, कि मुझे सबना McMaster University में एक दफ़ा बुलाया, कैनड़ा में, लेक्शर के लिए, तो वो एक परफेसर ने का, लुक ताहिर, मैं दोने एक क कि यहां गोरियां भी हैं क्लास में, वो अपनी मुस्लिम सिस्टर के साथ हिजाब लेके बैठी हैं, मैंने का, Miss Alice, it's a nice gesture, next time, next week, invite me, when my Muslim sisters, would wear skirts, because this gesture is not a one-way traffic, it should be mutual, it's not a one-way traffic, right, कि वो हिजाब पहन के, गोरियां जो हैं, वो हिजाब दे मनाई, और ये अपने मुल्क की, जो अब उनका मुल्क है, Canada, उसकी values को celebrate मेरी बेटियां, और या मेरी बेहने ना करें, तो वो जो, अच्छा, अब यह हैं, वो proud Canadian भी है, proud American भी है, हमारी communities जो है, और साथ-साथ अपने ही, वो जो है, न बाक्स में रहना है, आउट बाक्स ना सोचना है, न रहना ह है, या मेरे को तुछ आपस में भाईचारा देता है, कोई भाईचारा नहीं सर देता, security भी कोई नहीं देता, वो एक mindset बन गया हुआ है, अच्छा, वो मैं कई ऐसी बुरका पहनने वालों का मैं इंटर्व्यू किया हूँ, या हिजाब वालों, it is our choice, मैंने का, आपकी choice है, और आपके भाई, आपको, no, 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 you are racist, how could I be racist, I am a Muslim too, I am a Punjabi too, मतों racist तो मैं नहीं हो सकता हूँ, मैं critic हो सकता हूँ, ठीक नहीं, तो वो problem sir, यह है कि, वो Canadianness को अपने benefits के लिए use करेंगे, Americanness को अपने benefits के लिए use करेंगे, लेकर unfortunately वो जो एक larger level का समाज होता है, उसका हि यह इंडिया में भी हो रहा है कि जब तक Indianness से कुछ मिल सकता है, ले लेंगे, लेकिन otherwise, trend बढ़ रहा है, Muslims to want to create their own separate identity, and the people who are responsible for it are the mullahs. सब मुलाजी नहीं है, अब मैं भारत की आपात करूं, 70 साल वहाँ पे कितना जली सेकुलरिजम चला है, क्या सेकुलरिजम के नाम पे triple तलाग को स्पोर्ट किया जा सकता है, सेकुलरिजम तो वो है जो मुदी जी नहीं की कि triple तलाग खतम, सेकुलरिजम सब क्या है, separation of religion and politics, अब वहाँ पे शरीया लाव भारत में अभी तक चल रहा है, personal Muslim law की situation में, कोई गुजाश दो नहीं है, एक सेकुलर कंट्री में, और उसको स्पोर्ट सर्फ मुसलमानों नहीं किया, नहरुजी से लेके, सारी modern जो है वहाँ की जनता, वो जो नेता हैं, सब में स्पोर्ट किय तो मैं उनसे ये पूछता हूँ कि आप जो लेफ्ट के या जो सो कॉल्ट सेकुलर लोग हो, आप मुझे ये बताओ कि आप ने तो फिनेटिसिजम को सेकुलरिजम के नाम पे पर्मोट किया ना, तो ये सेकुलरिजम तो नहीं था, सेकुलरिजम तो जो मुदी ची कर रहे है वो है कि ट्रिपल तलाग नहीं होगा जो पर्सीक्यूटेड बिचैरे लोग हैं उनको हम जगा देंगे ये 370 की घटिया आर्टिकल नहीं होगा चुके ये मार्जलाइज होते थे लोग इससे ये है ना सेकुलर लेकर वो राइट विंग है देखे डालेमा इंट्रेक्शिल डिस ऑनेस्टी पुलिटिकल डिस अब इसको ठीक करने के लिए जखिया मेरे मदर के घर में जो स्टाफ हैं के के तना के स्टाफ हैं एक लेडी है जो स्टाफ हैं नॉर्थ इस से एक है मुस्लिम है घर जाती है घर में हजबन इस वेरी मुस्लिम और सो टाइट तो हर नॉर्गिस अबाट अबाट अल्स तो शी सेस कि हमको कुछ पड़ा लिखा हमको नॉलेज खास इसलाम के बारे में नहीं है वी फॉलो वट जो भी मुला कहत लें है नहीं है लॉल्ल अमला के इसलाम है लॉल समझ लई ते रोला की ल्री मुला की वो Fields काईनात वी य्वर्स भी आगर इसका इसलाम होगा तो बाट बढ़ा सिंपल नहीं कि दूसरे की रिस्पेक्ट करो दूसरे को नपाक ना को और खुद को पाक ना तको ठीक है? ठीक है ठीक है कीसे क्लीम कर सकते हैं? कि मैं बड़ा बड़ीयाा हूँ और दूसरा नहीं है यह तो इथिक्स में गलाँ है तो यह जो मुल्ला centric, मुल्ला पार है इसको हटाने का क्या तरीका है? इसको हटाने का बड़ा अच्छा तरीका है कि ग्रैजुली मीडिया को एक्स्पैंड किया जाए। एजूकेशन किता है। अच्छे सब्सक्राइशन भी बड़ी खराब है। एजूकेशन मुलाई कंट्रोल करते हैं। इन फैक्ट अब जो इस्लामी कंट्रीज की जो एजूकेशन है वो तो इन लिखा हुआ था। यह गौर्मेंट भी इन्ट्रेक्शन लिखते थे। मतरब जो जिन्होंने बुग्स लिखी हुए थे। ठीक है। इन्ट्रेक्शन के काम तो इंपार्शल होना होता है। और लिबरल होना होता है। अच्छा लिबरल के मानी गलत हो गए। अब हर चीज के मीनिंग्स ही खराब हो गए। अब वो जो सर्जूटी कताबे हैं। उसको जिस जिस ने पढ़ा है तो 99 परसन लोग तो उसकी तरफ जाएंगे। अब हमें यह है कि जो सची कताबे हैं। जो सचे टॉक शोस हैं। जो सची नियूज हैं। उनको फिलाना है। और वो फिलाके हमने बताना है कि भई हम तो जो मुस्लिम्स हैं। बलदर्मा में पटिकर्व हैं। वो भी उतने ही प्यारे हैं। अनलस एंटल हेटरड ना हो उनकी तरफ से। जब हेटरड आएके तो दुख होगा। उसका रियक्शन बिल्ट होगा। यह एक नैचरल बात है। तो हम तो देखिए सर्थ ऐसा एक सिस्टम एवाल्व करना चाहते हैं। जाहे इन्फिनिटी फांडेशन हो। चाहे टैक टेवी हो। चाहे और हमारे साथियों हम तो enlightenment की बात करना चाहते हैं। प्यार की बात, humanity की बात, यह जो पाक और नपाक का जगड़ा है ना इसको खत्म करना चाहते हैं। यह बहुत बड़ी बात है, ठीक है, बहुत बड़ी बात है। यह बहुत बात हैं, यह जो आज हैं। क्योंकि मैंने यहां higher education में काफी intervention की है और मेरा खिल यह दोनों important है भाग दोनों important है क्योंकि यह जो media वाले हैं वो यह जो education system से तो पैदा होते हैं वो यह कोई जर्नलिजम पढ़ने चाहते हैं उनको यह सिखा जाता है अब इंडिया में जो कोई journalism school में जाए तो उसको यह South Asian studies यह social sciences यह वो सिखाने चिखा दिते हैं तो उस वो उसको टेक्नीक camera की भी आती है लिखने की भी आती है लेकि आइडियोजी उसके ऐसी आजाती है absolutely तो यह change करना चाहिए बिलकुर सरी change करना चाहिए मैं बहुत-बहुत शुकर गजार हूं कि आपने फिर वक्त दिया मुझे हम बात करते रहेंगे मुझे ऐसा ही लग रहा है कि आपके साथ बैठके जो आपकी आपका gesture है उसे हम सीखते चले चाहेंगे मेरे को तो भी बहुत ही मज़ा है कि आप Pakistan के born हैं आप Muslim हैं आप Canada से हैं आप India से भारत से जुड़े हुए हैं आपका बहुत successful TV show है हम चाहते हैं और भी show आपका बढ़ता जाए उससे उसको बढ़ाने के लिए जो कुछ भी हम करना चाहते हैं करेंगे जो कुछ भी आप करना चाहते हैं हम जरूर करेंगे और आप से मिलके आगे बढ़ेंगे तैंक्यू सर्व बहुत बश्चापिया व्यूर्स आपने बात चीत मेरी और जनाब रजी मलहोतरा साथ की सुनी और ये वो बात चीत है जो होती रहने चाहिए और होती रहेगी इसलिए कि हमें अब केंडर टॉक करती है हम कब तक अपना जोट चुपाएंगे और कब तक जोट को परीच करेंगे जैसा कि मैंने पहले भी कहा आप सब भी हमारे साथ शा टार टॉक